दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार से बंगाल छत्तीसगढ़ के बीच शुरू होगी बस सेवा, परिवहन प्राधिकार की बैठक में लगेगी मुहर। जी हां, पटना के बाद बिहार के अन्य जिलों से भी देश के प्रमुख शहरों के लिए बस सेवा शुरू की जाएगी। इसके तहत राजगीर, गया, छपरा, पूर्णिया, मुजफ्फरपुर जैसे शहरों से छत्तीसगढ़ व पश्चिम बंगाल के लिए बसें चलाई जाएगी। बिहार राज्य पथ परिवहन निगम ने इसका खाका तैयार कर लिया है। निकट भविष्य में परिवहन प्राधिकार के होने वाली बैठक में इन प्रस्तावों पर मुहर लग जाएगी। जानकारी के अनुसार भागलपुर से कोलकाता वाया दुमका वर्धमान होते हुए बस चलाने का प्रस्ताव तैयार किया गया है। पटना से दुर्गापुर के लिए बसें चलेगी जो औरंगाबाद, हजारीबाग और धनबाद होते हुए आया जाया करेगी। वहीं छपरा से सिलीगुड़ी के बीच चलेगी। इसका रूट हाजीपुर, बेगूसराय होते हुए पूर्णिया होगा। पटना से सिलीगुड़ी के बीच चलने वाली बस मुजफ्फरपुर और पूर्णिया होकर आया जाया करेगी। बिहार से छत्तीसगढ़ के बीच अंतर्राज्यीय बस सेवा चलाने का निर्णय लिया गया है। इसके तहत पटना के अंबिकापुर के बीच बस चलेगी। पटना से कुनकुरी तो बक्सर से जसपुर के बीच बस चलेगी। इसी तरह रक्सौल से सिलीगुड़ी के बीच मोतिहारी, दरभंगा, प्रतापगंज होते हुए बस चलाने का निर्णय लिया गया है। बेतिया से भी सिलीगुड़ी के बीच मोतिहारी व दरभंगा होकर बस चलेगी। गया के वजीरगंज से हजारीबाग, आसनसोल, दुर्गापुर, वर्धमान होते हुए कोलकाता, पूर्णिया से फरक्का, मालदा होते हुए कोलकाता के बीच बस चलाने का प्रस्ताव तैयार किया गया है। इसके अलावा अन्य कई महत्वपूर्ण रूटों पर भी प्रस्ताव तैयार किया गया है। बिहार में क्लास छः से ऊपर के बच्चों के स्कूल खोलने की तैयारी, शिक्षा मंत्री ने बताई तारीख। जी हां, बिहार के लाखों छात्रों और अभिभावकों को एक तरफ स्कूल खोलने को लेकर जानकारी का इंतजार है तो दूसरी तरफ तीसरी लहर बेचैन कर रही है। ऐसे में बच्चों और अभिभावकों के लिए नई जानकारी आई है। राज्य में छठी से ऊपर की कक्षाओं के लिए स्कूल खोले जाने की तैयारी सरकार कर रही है। बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने खुद इस बारे में जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि मिडिल और हाई स्कूल खोलने को लेकर राज्य सरकार की क्या योजना है। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि सरकार कोविड महामारी के हालात की समीक्षा करेगी। अगर परिस्थितियां नियंत्रण में लगती है तो 6 अगस्त के बाद मिडिल और हाई स्कूल खोले जाएंगे, यानी क्लास 6 से ऊपर की कक्षाओं के लिए ऑफलाइन क्लासेस शुरू कर दी जाएगी। आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि कक्षा 6 से 10वीं तक के बच्चों का स्कूल कब तक खुलना चाहिए।
बड़ी खबर, बिहार के रोहतास, पटना और भोजपुर ज़िले में बालू का सरकारी दर तय, सौ सीएफटी का दाम चार हज़ार सत्ताईस रुपया निर्धारित। जी हाँ, बिहार में बालू की कीमतों में मनमानी पर अंकुश लगाने के लिए सरकार ने बालू के दाम अधिकतम चार हज़ार रुपये प्रति सौ सीएफटी निर्धारित किया है। सरकार के इस फैसले से अब लोगों को राहत मिलेगी। पटना में चार हज़ार सत्ताईस रुपये सौ सीएफटी बालू के दाम निर्धारित किया गया है। वहीं रोहतास और औरंगाबाद में उनचालीस सौ पचास रुपये प्रति सौ सीएफटी एवं भोजपुर में चार हज़ार रुपये प्रति सौ सीएफटी तय की गई है। इससे पहले लोग मनमानी कीमत पर बालू की खरीदारी कर रहे थे। सरकार की ओर से बालू की कीमतों को निर्धारित किए जाने से लोगों को अब राहत ज़रूर मिलेगी। बड़ी खबर, नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी में 28 जुलाई से शुरू होगी एडमिशन प्रक्रिया। जी हां, नालंदा खुला विश्वविद्यालय में नए सत्र में एडमिशन की प्रक्रिया 28 जुलाई से शुरू हो जाएगी। विश्वविद्यालय की ओर से नामांकन की तैयारी शुरू कर दी गई है। इंटर से लेकर पीजी तक के कोर्सों में नामांकन लिया जाएगा। विश्वविद्यालय की ओर से 105 कोर्सों में नामांकन लिया जाना है। नामांकन में लड़कियों को फीस में विशेष छूट भी दी जाएगी। विश्वविद्यालय के कुल सचिव डॉक्टर आर के वर्मा ने बताया कि इस बार नामांकन की प्रक्रिया 28 जुलाई से शुरू कर दी जाएगी। कोशिश की जा रही है कि छात्रों को नामांकन के समय ही शिक्षण सामग्री उपलब्ध करा दी जाए, साथ ही साथ परीक्षा की तिथि भी घोषित कर दी जाए। कैलेंडर के अनुसार ही परीक्षा लेने की कोशिश है। बड़ी खबर, बिहार विधानसभा में विधायकों से मारपीट और बदसलूकी मामले में एक्शन, दो पुलिसकर्मी सस्पेंड। जी हां, बिहार विधानसभा के बजट सत्र के दौरान 23 मार्च को हंगामे पर काबू करने के नाम पर विधायकों के साथ मारपीट और बदसलूकी मामले पर अब एक्शन हुआ है। इस आरोप में दो पुलिसकर्मियों को निलंबित कर दिया गया है। विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा ने इस कार्रवाई की जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि दोनों पुलिसकर्मी जांच में दोषी पाए गए थे। केंद्रीय मंत्री आरसीपी सिंह का बड़ा बयान, राज्य में विशेष इस्पात के उत्पादन को मिली मंजूरी, पाँच लाख से ज्यादा को मिलेगा रोजगार। जी हां, केंद्रीय इस्पात मंत्री एवं जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष आरसीपी सिंह ने कहा कि विशेष इस्पात यानी कि स्पेशलिटी स्टील के उत्पादन में भारत आत्मनिर्भर बनेगा। इस क्षेत्र में प्रगति कर कोरिया और जापान जैसे उन्नत इस्पात निर्माणकारी देशों के समकक्ष भारत खड़ा होगा। उन्होंने बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में गुरुवार को हुई केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में विशेष इस्पात के लिए उत्पादन संबंध प्रोत्साहन योजना को मंजूरी दी गई है। आरसीपी सिंह ने कहा कि यह योजना वर्ष 2023-24 से वर्ष 2027-28 तक के लिए होगी। 6,322 करोड़ रुपए की इस योजना से चालीस हजार करोड़ रुपए के निवेश होने और विशेष इस्पात में 250 लाख टन क्षमता की बढ़ोतरी की उम्मीद है। साथ ही इस योजना से करीब पाँच लाख पच्चीस हजार लोगों को रोजगार मिलेगा। इनमें अट्ठाईस हजार को प्रत्यक्ष रोजगार मिलेगा।
ऑक्सीजन की कमी से मौत नहीं, कोर्ट पहुंचा मामला, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया के खिलाफ याचिका दायर। ऑक्सीजन से कोई मौत नहीं होने के बयान का मामला अब अदालत पहुंच चुका है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया और राज्य स्वास्थ्य मंत्री भारती प्रवीण के खिलाफ मुजफ्फरपुर के सीजीएम के कोर्ट में गुरुवार को परिवाद दाखिल किया गया है। अदालत ने सुनवाई के लिए 28 जुलाई की तारीख तय की है। अयापुर के बेकनपुरा निवासी तमन्ना हाशमी ने अपने अधिवक्ता सूरज कुमार के माध्यम से परिवाद दर्ज कराया है। इसमें राज्य मंत्री भारती प्रवीण के बयान पर आपत्ति जताई गई है। साथ ही कहा गया है कि उनके गांव में ही कई लोग की जान वेंटिलेटर और ऑक्सीजन की कमी के कारण चली गई है। शिकायतकर्ता ने राज्य मंत्री के बयान को गैर जिम्मेदाराना बताया है। कोर्ट ने परिवाद को स्वीकार कर लिया है। इस मामले की सुनवाई 28 जुलाई को होगी। आपके अनुसार देश में ऑक्सीजन की कमी से जान गई है नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। बिहार में लाल निशान से ऊपर बह रही है आठ नदियां, कई जगह नीचे उतरी। जी हां, नदियों में जल ग्रहण क्षेत्र में पिछले 24 घंटे से वर्षा नहीं होने के कारण राज्य में नदियों का जलस्तर तेजी से उतरने लगा है। राज्य की आठ नदियां लाल निशान से ऊपर बह रही है। हालांकि राज्य के दूसरे स्थानों पर वही नदियां लाल निशान से नीचे है। बागमती सीतामढ़ी में लाल निशान से ऊपर चली गई थी, लेकिन एक बार फिर से यह नीचे आ गई है। नेपाल में भी वर्षा नहीं होने से कोसी और गंडक नदी के डिस्चार्ज में कमी आई है। कोसी नदी से बराज क्षेत्र में एक लाख अड़तीस हजार तो बराज पर एक लाख छियासी हजार घनसेक पानी निकल रहा था। यह नदी सभी जगहों पर लाल निशान से नीचे है, लेकिन खगड़िया में भी 119 सेंटीमीटर ऊपर है। वहीं गंडक नदी गोपालगंज को छोड़कर सभी जगहों पर सीमा में बह रही है। गोपालगंज में इसका जलस्तर लाल निशान से इकसठ सेंटीमीटर ऊपर है। वहीं बागमती नदी सीतामढ़ी में फिर से सीमा पर आ गई है। दूसरी जगहों पर भी इसके जलस्तर में गिरावट दर्ज की गई है। वहीं अधवारा नदी सीतामढ़ी में 80 सेंटीमीटर, खिरोई दरभंगा में तिरसठ और परवान नदी अररिया में सैंतालीस सेंटीमीटर ऊपर है। कमला में भी गिरावट है, लेकिन अभी यह नदी लाल निशान से काफी ऊपर है। झंझारपुर में इसका जलस्तर लाल निशान से एक सौ सतासी सेंटीमीटर तो जयनगर में सत्तावन सेंटीमीटर ऊपर है। बड़ी खबर, राज्य में 26 से 28 जुलाई के बीच हो सकती है भारी बारिश, अभी पाँच दिनों तक सताएगी गर्मी। जी हाँ, मौसम का मिजाज इन दिनों बदलता दिख रहा है। मौसम विभाग के अनुसार फिलहाल बारिश कम होने से सुबह में गर्मी और उमस बढ़ेगी। बंगाल की खाड़ी में बन रहे कम दबाव का क्षेत्र कमजोर होने लगा है। जुलाई के अंत में सुबह में बारिश के आसार तभी होंगे जब खाड़ी में कम दबाव वाला नया क्षेत्र विकसित होगा। मौसम विज्ञानियों का कहना है कि 26 से 28 जुलाई के बीच नेपाल से सटे जिलों में जमकर बारिश होगी। साथ ही साथ राज्य के कई जिलों में बारिश के साथ वज्रपात की भी संभावना जताई जा रही है। वहीं पटना मौसम विज्ञान केंद्र के विज्ञान संजय कुमार का कहना है कि एक दो दिनों में स्पष्ट हो जाएगा कि 25 के बाद किन किन जिलों में बारिश की संभावना ज़्यादा या कम बन रही है।
बड़ी खबर, चंपारण के अहोना मटन को मिलेगी राष्ट्रीय पहचान, डीएम ने जीआई टैगिंग के लिए बनाई कमेटी। जी हां, चंपारण मटन को भोजन के रूप में अहोना हांडी व बटलोही मीट भी कहा जाता है। इस डिश की जड़ें पूर्वी चंपारण से सटे नेपाल से भी जुड़ता है। हांडी मटन नेपाल सीमावर्ती पूर्वी चंपारण के घोड़ासहन से शुरू होकर मोतिहारी में व्यापक रूप पकड़ा है, जहां बिहारी नहीं दूसरे प्रदेश के लोग भी आकर मटन का स्वाद लेते हैं। नेपाल में यह मीट खुले बर्तन में बनता है, जबकि चंपारण में इसे मिट्टी के ढक्कन से ढककर आटा से सिलकर बनाया जाता है, जिसके जीआई टैग के लिए जिला प्रशासन सक्रिय है। जीआई टैग उस उत्पाद की गुणवत्ता है, उसकी विशेषता को दर्शाता है। अगर जीआई टैग मिलता है तो चंपारण के मीट ढाबा होटल के माध्यम से रोजगार दिलाएगा और लोगों के पलायन पर रोक लगेगी। जीआई टैग के लिए डीएम शीर्ष कपिल अशोक ने 19 जुलाई को 11 सदस्यीय कमेटी का गठन किया है, जो अपना प्रस्ताव प्रशासन के माध्यम से सरकार तक पहुंचाएगी। बड़ी खबर, बिहार में कोरोना की रफ्तार थमी तो चमकी बुखार ने बढ़ाई टेंशन, एक हफ्ते में नौ से अधिक मरीज मिले। जी हां, बिहार में पिछले एक हफ्ते में नौ मरीज चमकी बुखार के मिले हैं। इस वर्ष एसकेएमसीएच में सैंतालीस बच्चों में एईएस की पुष्टि हो चुकी है, जिसमें से दस बच्चों के इलाज के दौरान मौत भी हो चुकी है। वहीं दो बच्चे लामा हो गए हैं। उनतीस बच्चों को इलाज के बाद घर भेजा गया है। इधर चमकी बुखार से पीड़ित तीन बच्चों को बुधवार को पीको वार्ड में भर्ती कराया गया है। सभी के ब्लड सैंपल पैथोलॉजी विभाग को भेज दिया गया है। रिपोर्ट आने के बाद बीमारी की पुष्टि की जाएगी। फिलहाल स्वास्थ्य विभाग के प्रोटोकॉल के अनुसार बच्चे का इलाज जारी है। बड़ी खबर, पंचायत चुनाव को लेकर बिहार पहुंची ईवीएम, अगस्त तक जारी हो सकती है अधिसूचना। जी हां, पंचायत चुनाव को लेकर करीब डेढ़ लाख ईवीएम बिहार पहुंच चुकी है। राज्य निर्वाचन आयोग के अनुसार बिहार में दस फेज में पंचायत चुनाव होने हैं। हर फेज में प्रत्येक जिले के दो प्रखंड में चुनाव होना है, जिसमें करीब पंद्रह हजार बूथ होंगे और पंचायती राज व्यवस्था के चार पदों के लिए चार ईवीएम रखे जाएंगे, जिसके लिए चुनाव आयोग को करीब साठ हजार ईवीएम की जरूरत होगी। आयोग की प्लानिंग के मुताबिक पहले के फेज में ईवीएम का इस्तेमाल तीसरे फेज में किया जाएगा। पंचायती राज विभाग और राज्य निर्वाचन आयोग के सूत्रों के अनुसार अगस्त में चुनावी अधिसूचना जारी हो सकती है। आयोग इससे जुड़ा प्रस्ताव बनाने की तैयारी शुरू कर दिया है। पंचायती राज विभाग की ओर से तैयार प्रस्ताव को कैबिनेट में स्वीकृति के बाद चुनावी तारीखों का ऐलान किया जाएगा। बड़ी खबर, शिक्षा विभाग के इस संबंधन पोर्टल की शुरुआत, अब नहीं लगाना पड़ेगा कार्यालय का चक्कर। जी हां, शिक्षा विभाग ने इस संबंधन पोर्टल का कल शुभारंभ किया है। शिक्षा विभाग के सभागार में आयोजित कार्यक्रम में शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने इस संबंधन पोर्टल का उद्घाटन किया है। इस पोर्टल के जरिए प्राइवेट स्कूलों को एनओसी आसानी से मिलेगा।
एनओसी लेने के लिए अब सरकारी कार्यालयों का चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा। इसके लिए पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन देने होंगे। इस वेब पोर्टल के माध्यम से इच्छुक विद्यालय प्रस्वीकृति एवं अनापत्ति प्रमाण पत्र हासिल करने के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। इसके अलावा राइट टू एजुकेशन के तहत निजी स्कूलों में 25 प्रतिशत गरीब बच्चों के नामांकन की भी जानकारी संबंधन पोर्टल पर मिलेगी। स्कूल के आवेदन की सारी जानकारी शिक्षा विभाग इस पोर्टल के ज़रिए दी जाएगी। निजी स्कूलों को प्रस्वीकृति और अनापत्ति प्रमाण पत्र के लिए अब सरकारी कार्यालय का चक्कर नहीं लगाना होगा, बल्कि इसके लिए सीधे पोर्टल पर आवेदन करना होगा, जिसके बाद आवेदन की स्थिति की जानकारी इस पर उपलब्ध होगी। और अंत की बड़ी खबर, आज से रक्सौल नरकटियागंज डेमू पैसेंजर का होगा परिचालन शुरू। Narkatiaganj Raxaul DEMU passenger special का परिचालन 24 जुलाई से शुरू होगा। सफर में कोविड नियमों का करना होगा पालन। जी हाँ, यात्रियों की सुविधा के लिए पूर्व मध्य रेल द्वारा जीरो पाँच दो जीरो नौ और जीरो पाँच दो one zero Raxaul Narkatiaganj Raxaul DEMU passenger special train का परिचालन फिर से शुरू किया जा रहा है। गाड़ी संख्या जीरो पाँच दो जीरो नौ Raxaul Narkatiaganj DEMU passenger special train का परिचालन तेईस जुलाई से, जबकि जीरो पाँच दो one zero Narkatiaganj Raxaul DEMU passenger special का परिचालन दिनांक 24 जुलाई से शुरू होगा। इस स्पेशल ट्रेन में यात्रा करने वाले यात्रियों को सरकार द्वारा जारी कोविड 19 मानकों का अनुपालन करना होगा। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में ऐसे कौन से पैसेंजर ट्रेन है जिसका परिचालन शुरू किया जाना चाहिए। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।